स्वागत है फ्रेंट्स आप सभी का एम टेक्नो चैनल में और डियाडियो चेप्ट्रम 9 की तयारी चल रही है तो सीके सलेबस की अकोडिंग में फिर्स्ट केस्ट इसके जो लक्षन होते हैं बहुत दीरे दीर आते हैं जैसे की गले में ख्रांस के साथ तो जो हमारी होती है स्वास नली को प्रभावित करती है तो इसम्हा करेक्ट आंसर अपसन भी हो जागा फ्रेंट्स की इंप्रेही को संबंद आए तो मिरमेको लोजिए चीटियों का अधियन करने से संबंद निता है तो इसमें correct answer option c हो जायगा और जो एब fresh üç के अरॉस değişन अधियों का अधियन हो वह एपी से की तारपीन का तेल निकाला जाता है तो उसमा correct answer option D हो जाएगा friends next question है friend हमारे सरीर में कौन से बिटामीन का selection होता है तो उसमा correct answer option D है friends की vitamin जो B3 और N जो D होती है उसके थूरू हमारे सरीर में vitamin की selection होती है तो उसमा correct answer option D हो जाएगा friend next question friend, मनुष्य की रक्त का पीच इस्तर होता है यानि कि friends में पूछा गया है कि मनुष्य का जो रक्त होता है उसका पीच मान कितना होता है तो इसमें correct answer option ही हो जाएगा friends कि 7.35 से 7.45 के बीच मनुष्य का रक्त का पीच मान होता है नेक्स्ट क्रेंट आफरेड से संबन्दिते पूछा गया हाली में कहां भगवान राम पर एक डिजिटल संग्रालाई बनाया गया तो एक डिजिटल संग्रालाई फ्रेंड अयोद्य में भगवान राम की नाम से बनाया गया है तो उसमां correct answer option C हो जाएगा पूजा गंगलोत ने कौन सा पदक जीता था तो उसमा correct answer option A हो जाया कि पूजा गलोत ने स्वन पदक जीता था तो उसमा correct answer option A है नेक्स्ट प्रेंड हाली में Interesified Mission in the Dhanus 2.0 किसने launch किया था यह mission friends बच्चों और गर्वती महिलाओं के टेक करण के block wise लक्षय पर जानकारी अंसिल करने के लिए डिजाइन किया गया था इसको launch करने में दक्टर हर्स वंदन सीन ने इसको launch किया था तो उसमा correct answer option B हो जागा next question फ्रेंड उट की गरवावधी होती है तो उट की जो गरवावदी होती है फ्रेंड वह होती है 300,000,000,000,000.000,500,000 तो इसके बीच में उट की गरवावधी होती है वेसे ही 7 का square, 49 वेसे ही 10 का square, 100 तो इसमा correct answer option A हो जाएगा friends. Next question है friends, find missing terms, यानि कि friends पुछा गया, लुप्त पद ग्याद कीजिए, यानि कि दिये गया numberों में जो विलुप्त है उसको ग्याद करना है friends, तो इसमा correct answer option C हो जाएगा, 28 आएगा यहाँ पर, example के तोर पर हम आपको दिखा दता हूँ, 5 plus 7, 12 वैसे ही 12 plus 9, 21, 21 plus फिर से 7, बरावर 28, ऐसे ही correct answer इसका आजाएगा, 28 तो इसमा correct answer option C हो जाएगा, next question friend, यदि R का आर्थ गटाना और P का आर्थ गुणा, W का आर्थ जोड़ना और A का आर्थ भाग है तो दिये गया number को ज्याद कीजिए, तो इसमा correct answer 134 आएगा friends, option B इसमा correct answer आएगा, कैसा example के तोर पर मैं आपको बता देता हूँ, एक 140-92 इंटू 29 भागा 46 प्लस 52, इसका correct answer, इसको calculation करके देख लेना आप friends, 134 इसका correct answer आएगा, तो इसमा correct answer option B हो जाएगा friend, next question friend, यदि कुछ code बासा में L A U G H को N M A G R के रोप में coded किया जाता है, तो उसी बासा में S M A R T को कैसे coded किया जाता है, तो इसमा correct answer option B हो जाएगा friends, कि इसका जो code इट आएगा, वो आएगा Z X G S Y, तो इसमा correct answer option B हो जाएगा, सामने example दिया है friends, आप चेक के लिजीए, एक जामपल में कैसे इसको निकाला जा रहा है, जैसे कि पहले L A G H वाला लाइन पे निकाली गई है, उसी परकार S M A R T की लाइन पर उसको correct answer निकाला गया, तो इसमा correct answer option B है friends, नेक्स्ट पेशिन है friend, DDT के चिड़काओं से किस परकार का परदूसन होता है, तो इसमा correct answer option D हो जाएगा friends, की एर, वाटर और सोईल, यानि की वायू, जल और मिटी जो होती है, उसका परदूसन DDT के चिड़काओं से होता है, तो इसमा correct answer option D हो जाएगा friend, नेक्स्ट पेशिन है friend, हमारे सौर मंडल में कौन सा ग्रभ पिर्थिवी जितना बड़ा है, तो पिर्थिवी जितना बड़ा friend, सुकर यानि की वीनस जो ग्रह है, वो पिर्थिवी जितना बड़ा है सौर मंडल में, तो इसमा correct answer option C हो जाएगा, नेक्स्ट पेशिन है friend, भारत के समीदान के किस अनुच्छेद के तहत, भारत के राष्ट्रपती पर महावीयोग लगाया जा सकता है, तो इसमा correct answer option A हो जाएगा, नेक्स्ट पेशिन है, इसमा correct answer option C हो जाएगा, इसमा correct answer option C हो जाएगा, जो है friends, ओजोन दिवस कब मनाया जाता है, इस question का answer आप लोग मुझे comment box में comment करके बताइगा, इस question का correct answer में आने वाली next video में आपको update कर दो, दूँगा, ये वो question है friends, जो पिछली वीडियो में मैंने आप लोगों से पूछा था, इसमें पूछा ये गया था कि वो धातू जो केवल अमल से किरिया करती है, तो अमल से friends सोना यानि कि गोल्डी किरिया करती है, तो इसमा correct answer option C हो जाएगा, friends, अगर आपने अभी तक part 2 नहीं देखा, तो part 2 देख लीजिए, मैं description box जो है, उसमें link देदूँगा, उस वीडियो उसको देख लीजिए, क्योंकि उसमें भी सारे important question की वीडियो है, अक्सर यही question DR2 के chapter 9 के exam में पूछे जाते हैं, तो इनको revision कर लीजिए, चेक कर लीजिए, और मिलते हैं friends, next वीडियो में अगर वीडियो आपको अच्छी लगी, तो comment और like, share, subscribe, ज़रूर कर लेना friends,